नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। बच्चों, बहुत सारे बच्चे जो इस बात के लिए परेशान है कि जो ISRO की वैकेंसी 526 पदों के लिए लगभग निकली हुई है, उसमें से जो आपका ASSISTANT का पद है, जूनियर जो आपका पर्सनल ASSISTANT है, स्टेनो है, और UDA जो आपको UDC की बात करें, अपर डिविजनल क्लर्क की बात करें, तो इसमें जो अलग अलग मांगा है, एक तो स्टेनो मांगा है और दूसरा स्किल टेस्ट मांगा है। अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन बच्चों को यह हो रहा है कि जो स्किल टेस्ट होना है वो टाइपिंग होना है या फिर वहां पे प्रैक्टिकल करवाएंगे या कोई एमसीक्यू एग्जाम होगा। सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि इस पूरे ही परीक्षा में आपका 60% मिनिमम स्किल टेस्ट की बात कर रहा हूं, हालांकि रिटन टेस्ट में तो सेक्शनल वाइज भी 50-50% है, इसमें आपका स्किल टेस्ट में भी मिनिमम 60% जनरल बच्चे को लेके आना है, बाकी कैटेगरी वाले को 50% लेके आना है। तो एक तरह से स्किल टेस्ट भी इसका टफ है। क्या है, कैसे देना है, तमाम जानकारी मैं आपके लिए यहाँ पे लेके आया हूं। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लो। ISRO के रिगार्डिंग ये जो आपकी वैकेंसी है, इसमें सारी ही चीजें आपको यहाँ पे मिलेंगी, आपके फॉर्म भरने से लेके और आपकी तैयारी, आपके सिलेक्शन के दरमियान तक हमेशा Pariksha Plus आपके साथ रहेगा। बाकी आपने थंबनेल देख ही लिया होगा कि इसमें क्या है, कैसा होगा स्किल टेस्ट, और सबसे बड़ी बात है कि 60% से कम वाले हो जाएंगे फेल। अगर देखा जाए तो ये परीक्षा एक बहुत ही अच्छी परीक्षा है, बहुत फेयर परीक्षा होने वाली है। साफ साफ उसने लिख भी रखा है इस चीज को, जब कोई नोटिफिकेशन में लिख देता है तो उसे समझ सकते हैं। बाकी मैं पहले भी बोल चुका हूं कि ये जॉब जो है बहुत ही रेपुटेटेड जॉब है और सैलरी भी इसका काफी अच्छा है क्योंकि अलाउंसेस इसमें बहुत ज्यादा है। इस वीडियो में हम कवर कर रहे हैं कि एमसीक्यू होगा या प्रैक्टिकल होगा। मैं आपको बता दूं कि दो अलग अलग पोस्ट हैं, दो क्या टोटल मिला के 4 पोस्ट हैं, और आप विज्ञप्ति देखोगे तो 6 मिलेंगे, लेकिन 4 कैटेगरी के हैं। एक आपका ASSISTANT का है, एक Junior Personal Assistant का है, उसके बाद आपका स्टेनो का है और आपका UDC का है। तो 1, 3, 5 और 2, 4, 6 दो कैटेगरी में इसने डिफाइन किया है। जो 1, 3, 5 है उन पदों के लिए क्या है, केवल और केवल स्किल टेस्ट है। 2, 4, 6 वाले पदों के लिए स्टेनो है, और कुल मिलाकर ये 526 पद है। बाकी सारी जानकारी मैं दे रखा हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप देख लीजिएगा। इसमें एमसीक्यू होगा या प्रैक्टिकल, तो जो बच्चे ये सोच रहे हैं कि टाइपिंग होगा, इसमें टाइपिंग नहीं होना है। इसके लिए इसने सिलेबस भी जारी किया है और ये आपको स्किल टेस्ट कंप्यूटर पे प्रैक्टिकली करवाएगा। इसके लिए वो अलाउंसेस भी दे रहा है कि आपको सेकंड क्लास ट्रेन का टिकट देगा कि आप वहां पे जाओ और उसके बाद स्किल टेस्ट दो। 3 सेगमेंट है, एमएस वर्ड का है, पावर पॉइंट का है और आपका एक सेगमेंट और है एक्सेल का। 35, 35 और 30 वर्ड नंबर का है, 100 नंबर का टोटल पेपर होगा, 60 नंबर आपको लाने होंगे। कैसे होगा उसका सिलेबस मैं आपको बताता हूं। दूसरा जो 2, 4, 6 है, किसको करनी होगी टाइपिंग, तो जो 2, 4, 6 है उनको टाइपिंग करनी होगी, लेकिन टाइपिंग कैसे करनी होगी, स्टेनो के साथ वाली। जब भी आप स्टेनो करते हो तो सबसे पहले डिक्टेट किया जाता है, आप उसे अपनी कॉपी में स्टेनो के फॉर्म में अपने शॉर्ट हैंड में लिखते हो। इसमें जो मांगा हुआ है वो पिटमैन शॉर्ट हैंड मांगा है, लॉन्ग हैंड भी नहीं चलेगा, इसने साफ साफ लिख रखा है। तो जब आप शॉर्ट हैंड में उसे अपनी कॉपी में लिखते हो, उसे आपको कंप्यूटर पे उतारना होता है, उस दरमियान टाइपिंग करना होगा, जिसे टाइपिंग नहीं बोलते, समान रूप से स्टेनो ही बोलते हैं। तो टाइपिंग इसमें नहीं है, या तो स्टेनो है या तो प्रैक्टिकल है। तो क्या ये प्रैक्टिकल टेस्ट है ये वह 1 3 5 वालों को ही देना पड़ेगा या 2 4 6 वाले को, तो सभी को ये जो स्किल टेस्ट है 100 नंबर का, ये आप स्टेनो कैटेगरी के हो या फिर 1 3 5 वाले के हो, दोनों को ही क्या होगा, देना पड़ेगा, ये आप ध्यान दीजिएगा। फॉन्ट कौन सा होगा, तो जब टाइपिंग नहीं है फॉन्ट इसमें कोई मतलब ही नहीं है। हाँ, ये बात है कि स्टेनो वाले के लिए आपको जो है पिटमैन में करना पड़ेगा। बाकी आप वहां पे कंप्यूटर, जब उसे कंप्यूटर भी उतारते हो तो किसी भी फॉन्ट में आप कर सकते हो। जनरली आपका रेमिंगटन गेल मंगल ही चलेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। उस पर आपको नहीं लिया जाता है कि किस फॉन्ट पे नेसेसरी नहीं होता। कितना मिलेगा इसमें, जो टीए है क्या मिलेगा, तो जो पूरा आपका फेयर होगा, अलाउंसेस आने जाने का, वो पूरा आपका स्किल टेस्ट के लिए दे दिया जाएगा। ये आपकी जानकारी रही है। बाकी मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका सिलेबस है एनेक्सर 3 एनेक्सर 4 करके दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो skill test computer for assistant, UDC, junior personal assistant और स्टेनोग्राफर। तो ये 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये 3 हो गया, ये 4 हो गया, मतलब 1 और 3 ASSISTANT और Junior Personal Assistant के लिए केवल ये है और के लिए केवल स्किल टेस्ट है। बाकी 1 2 3 4 चारों के लिए ही ये क्या है, दिया हुआ तो है ही है। इसमें क्या है, एमएस वर्ड पूछेगा, एमएस वर्ड में आप इसे देख सकते हो, पीडीएफ मैंने Pariksha Plus ऐप पे भी लगा दी, वहां से पढ़ सकते हो। Opening and saving file, editing text document, inserting, deleting, cut, copy, paste, undo, redo, find, search, replace, formatting page and ये सारी चीजें ड्राइंग करने को करेगा, सेटिंग पेज को बोलेगा, फॉर्मेटिंग डॉक्यूमेंट का बोलेगा। एमएस एक्सेल में इसमें वर्किंग विद स्प्रेडशीट का बोलेगा, मेनूज के बारे में पता होना चाहिए, एंट्री डिलीटिंग होना चाहिए, स्प्रेडशीट का एड्रेसिंग होना चाहिए, फॉर्मूला होना चाहिए, डेटा आपको पता होना चाहिए, जो फॉर्मूला सेट करना है वो आना चाहिए, वर्किंग विद शीट्स में आपको होना चाहिए, ये सारी चीज इसमें दिया हुआ है। एमएस पावर पॉइंट में इसने दिया हुआ है opening new presentation, different presentation templates क्या होते हैं, सेटिंग बैकग्राउंड क्या होता है, सेलेक्टिंग प्रेजेंटेशन लेआउट क्या होता है, ये सब आपसे स्लाइड बनवा के देखेंगे। इसमें फॉर्मेटिंग आपको आना चाहिए प्रेजेंटेशन का, adding style, colour, grading, fills, arranging object, adding header and footer, slide background, slide layout, adding graphics to the presentation, inserting pictures, table etcetera into presentation. तो ये आपके 30 नंबर का वर्ड है, 35 का वर्ड है, 35 का एक्सेल है और 30 आपका पावर पॉइंट है, कुल मिला के 100 है। ये आपकी जो मार्क्स करेंगे वो जनरल मार्किंग करेंगे, वहां पे आप जब बैठे रहोगे आपसे करवाते रहेंगे और उसी हिसाब से आपको ये मार्क्स दे देंगे। अगर 60 से कम पाए तो वहां से क्या हो जाओगे, फेल हो जाओगे, 60 से ऊपर लाना पड़ेगा। तो इसको प्रैक्टिकली अपने कंप्यूटर पे इसे करके जाना आप लोग। बाकी जो एनेक्सर 4 है वो स्टेनो वालों को, वो सभी के लिए है, है ना, जो स्टेनो पद के लिए। इससे पहले जो बोला मैंने वो सभी पद के लिए, ये केवल आपका स्टेनो पद के लिए, मतलब 2 और 4, जो 2 और 4, क्योंकि 6 वाले में बहुत कम वैकेंसी कोई भरेगा नहीं, बट इसे 2 और 4 मान के चलो तो 2 और 4 कहने का मतलब जो स्टेनो है और यूडीए वाला है, यूडीसी वाला है। इसमें क्या है, स्किल टेस्ट है। इस स्किल टेस्ट में जो शॉर्ट हैंड मांगा हुआ है स्पीड, इसमें जो स्पीड मांगा हुआ है वो केवल 60 वर्ड पर मिनट, जनरली आपका 80 वर्ड पर मिनट मांगता है, यहाँ पे आपका 60 मांगा है। और ये किस पे मांगा है ये भी आप देख लो, इसमें सीधा पिटमैन शॉर्ट हैंड साफ साफ लिखा है कि पिटमैन शॉर्ट हैंड का होगा, लॉन्ग हैंड not permitted, ये नहीं चलेगा, इस बात का ध्यान दीजिएगा। 5 मिनट आपको डिक्टेट किया जाएगा, 60 वर्ड पर मिनट के हिसाब से लगभग 300 वर्ड आपको बोले जाएंगे।
इसमें इन्होंने मार्किंग की स्कीम अलग से निकाली है, तो कैसे इवेल्युएट करेंगे ये देखो। इसमें इन्होंने क्या किया है, दो तरीके से होगा, एक आपका फुल एरर देगा, एक आपका क्या होगा, हाफ एरर देगा। फुल एरर कैसे होगा, जैसे सपोज करो कि कोई आपने वर्ड ओमिट कर दिया, उन्होंने बोला आपको जल्दबाजी में शॉर्ट हैंड में लिख नहीं पाए तो वर्ड आपसे छूट गया, टाइपिंग में भी आप वर्ड नहीं लिख पाओगे, वो फुल एरर होगा। अगर कई सारे ग्रुप आप ओमिट कर देते हो तो प्रत्येक जितने भी वर्ड आपके, जितने वर्ड आप छोड़ोगे उतने वर्ड का आपका क्या हो जाएगा, फुल मिस्टेक में काउंट हो जाएगा। उसके बाद देखा जाए every substitution of a word और फिगर, मतलब कि फुल मिस्टेक में क्या होगा कि आप किसी वर्ड की जगह कोई दूसरा वर्ड कर दो, the number of mistakes will be equal to the number of words figures dictate which have been replaced. मतलब जितने वर्ड या फिर फिगर, मतलब कि कोई न्यूमरल, जैसे बोले 1980, आपने 1980 को स्किप कर दिया, ये क्या है, ये फिगर है, नंबर है, तो आप कोई नंबर हो या फिर कोई अल्फाबेटिकल वर्ड हो, इन दोनों में से कोई आप नहीं ओमिट कर देते हो या उसकी जगह पे अपने मन से कुछ डाल देते हो, 1980 की जगह 1981 डाल देते हो, तो भी आपका क्या हो जाएगा, वो फुल मिस्टेक में काउंट कर लिया जाएगा। उसके बाद क्या है, However, if a figure is written correctly either in numeral or in word, both will be acceptable. लेकिन सपोज करो कि आपका 1980 या सपोज करो 100 लिखना है, तो आप 100 चाहे ये डिजिट फॉर्म में लिख दो, चाहे आप 100 ऐसे लिख दो, दोनों ही एक्सेप्टेबल होगा, ये कोई आपकी मिस्टेक नहीं मानी जाएगी। ये डिजिट के साथ एक्स्ट्रा आपको यहां पे थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया गया है, ठीक है। बाकी बोला गया every addition of a word और फिगर और a group of words और figures not occurring in the dictated passage, कोई डिक्टेट नहीं किया तब भी आप अपने मन से कुछ इसमें इंसर्ट कर दोगे एक्स्ट्रा, तो भी वो क्या किया जाएगा, फुल मिस्टेक में काउंट किया जाएगा। एक का हाफ मिस्टेक इन्होंने क्या बोला है, दूसरा जो है हाफ मिस्टेक, पहला फुल मिस्टेक है, दूसरा हाफ मिस्टेक है। हाफ मिस्टेक में मान लो कोई आपने किसी वर्ड की स्पेलिंग गलत कर दी या फिर उसके लेटर को सफल कर दिए, जैसे मान लो आपको लिखना है एबल, आपने जल्दबाजी में क्या लिख दिया, हाँ आपने ABEL लिख दिया, एबल ऐसे लिख दिया, तो ये वर्ड आपका गलत नहीं माना जाएगा, ये वर्ड आपका गलत नहीं माना जाएगा, ये हाफ मिस्टेक में काउंट होगा, पूरा मिस्टेक नहीं होगा। गलती तो है लेकिन केवल हाफ मिस्टेक है, ठीक है। Including transposition of letters in a word and also omission of a letter और letter from a word. Suppose करो आपको क्या लिखना है, 40 लिखना है, तो आप 40 में आप ऐसे लिख दो या फिर आप ऐसे लिख दो, तो जो अगर आपका कोई एक लेटर आपका जाता है तो वहां पे उसके लिए हाफ मिस्टेक लिया जाएगा। या आपने क्या लिख दिया, लेटर शब्द है तो लेटर में डबल टी नहीं लगाया, आपने केवल LETER कर दिया, तो एक टी आपने नहीं लिखा है, इसके लिए हाफ मिस्टेक आपका क्या हो जाएगा, हट जाएगा, कट जाएगा। Misspelling of proper nouns and unfamiliar names are ignored. अगर कोई ऐसा प्रॉपर नेम होता है, जैसे मान लो अब्राहम लिंकन, तो अब्राहम लिंकन की स्पेलिंग अगर आपने कोई गलत कर दिया है या कुछ ऐसा कर दिया तो उसका मिस्टेक नहीं काउंट किया जाएगा, वो आपको यहां पे रिलैक्सेशन दिया जा रहा है, ठीक है, वो इग्नोर कर दिया जाएगा। If the wrongly spelled word occurs more than once in the passage, it will be treated as a single half mistake. अब सपोज करो कि आपने अब्राहम लिंकन, लिंकन की स्पेलिंग COLN ना लिख के आप LINCON ही लिख रहे हो और बार बार यही चीज लिख रहे हो, तो वो एक ही बार हाफ मिस्टेक काउंट किया जाएगा। जितनी बार लिंकन लिखोगे हर बार नहीं काउंट होगा। ये आपको रिलैक्सेशन दे दिया गया है। यूजिंग सिंगुलर और plural noun and vice versa. मान लो उन्होंने कोई क्या बोला, सिंगुलर वर्ड बोला, उसके बाद में आपने एस लगा दिया है ना, या फिर ईएस लगा दिया, तो उसे हाफ मिस्टेक काउंट कर लेंगे। या उन्होंने कोई प्लूरल बोला, आपने केवल सिंगुलर लिख लिया, तो वो क्या बोल देंगे, वो उसे भी हाफ मिस्टेक मान लेंगे। बाकी use of a small letter at the beginning of a sentence, अगर आप कोई वाक्य शुरुआत करो उसमें पहले, जैसे आप कोई भी सेंटेंस स्टार्ट करते हो फुल स्टॉप के बाद, तो ध्यान रखना, जैसे यहाँ पे देखो रॉन्ग में डब्ल्यू कैपिटल लिखा है, the following में the capital लिखा है, एवरी एडिशन में ई कैपिटल लिखा है, तो अगर आपने कैपिटल में न लिख के स्मॉल में ही अगर लिख दिया तो भी आपका क्या हो जाएगा, हाफ मिस्टेक में काउंट हो जाएगा। तो ये फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक का है। इसमें नोट इन्होंने लिखा है, more than one error in a single word, all the errors are counted but the total mistake counted in a single word should not exceeded one full mistake. मतलब दो तरीके के प्रावधान है, या तो आधा नंबर काटेंगे या तो पूरा काटेंगे, और एक वर्ड में वो इतना नहीं काटेंगे कि एक उसके एक रॉन्ग जो वर्ड होगा उससे ज्यादा मार्क्स नहीं कट कर पाएंगे। मतलब मैक्सिमम एक वर्ड में अगर आप 3 लेटर भी मिस कर देते हो तो भी वो 2 लेटर का आप क्या करेंगे, वहां पे काउंट करेंगे, उसके बाद उसे फुल मार्क्स से ज्यादा कैप नहीं काट पाएंगे, ये समझिएगा, फुल मार्क्स ही फुल एरर उसे लिया जाएगा। फिर बोला every passage will be accompanied by a list of words which can be spelled written in more than one form, all the spelling forms of word will be acceptable and not counted as error. मतलब कि जैसे इन्होंने ये एग्जांपल में दिया है कि ऑनरेबल, कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनका एब्रीविएशन फॉर्म में भी लिख सकते हो। ऑनरेबल को आप ऐसे लिखो, या आप ऑनरेबल को आप ऐसे लिखो, या HON लिख के डॉट लगा दो, तीनों ही एक्सेप्टेबल है, इसे आपका एरर नहीं माना जाएगा। लेकिन ये केवल ऐसे ही वर्ड होंगे जिनके एब्रीविएशन बनते हैं, जिनके नहीं बनते अपने मन से आप इनका नहीं बना पाओगे। तो इन्होंने ये हाफ वर्ड और फुल वर्ड दे दिया, फुल मिस्टेक। इसमें परसेंटेज ऑफ एरर इन्होंने निकाला है। अब ये कैसे निकालेंगे एरर परसेंटेज, ये फुल मिस्टेक कितना आपने मान लो 20 फुल मिस्टेक किया और मान लो 10 आपने हाफ मिस्टेक किया, तो इसका ये एवरेज निकालेंगे, मतलब 15 मिस्टेक वो काउंट करेंगे और बटे क्या करेंगे, जितना पैसेज है, सपोज करो 300 वर्ड का पैसेज है, गुणे 100 से गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा, यानी 5% आपका क्या आ गया, एरर आ गया, ये मानते हुए ये चलेंगे। तो इन्होंने उसमें लिख रखा है, अगर आप देखोगे तो 10% केवल एरर अलाउड है, ऐसा करके 5% मतलब आप वहां पे पास क्वालिफाई रहोगे, और अगर इससे ज्यादा हो गया तो क्या हो जाओगे, वहां पे डिस्क्वालीफाई हो जाएगा बच्चा, 10% से ज्यादा एरर अलाउ नहीं है। बात समझ में आ रही? तो ये रहा आपका जो स्किल टेस्ट रहा स्टेनो, उसको मैंने डिटेल में बता दिया है। यदि इसके बाद भी कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लो, और अगर आप ISRO की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए बहुत ही अच्छा कोर्स आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। लगभग इस कोर्स में सारे वीओडी और लाइव क्लासेस मिक्स, बहुत अच्छा बैच है।
कि मिनिमम से मिनिमम शुल्क में आपको ज्यादा से बेहतरीन तैयारी करवाई जा सके। इसके सिलेबस में मैं आपको डिस्कशन कर दूंगा कि मैथ्स का सिलेबस बहुत व्यापक है, इंग्लिश का भी बहुत व्यापक है देखा जाए, और आपका देखा जाए तो रीजनिंग और जीएस हो गया वो भी आपका व्यापक है। कहने का मतलब एक बहुत बढ़िया 50 50 50 50 नंबर का आपका Junior Personal Assistant और असिस्टेंट वाले के लिए, और स्टेनो वाले के लिए आपका कितना है, केवल 3 पार्ट, इंग्लिश का 100 नंबर का, 50 मैथ्स का, 50 रीजनिंग का, ऐसा आपका पूछा जाएगा। मैथ्स और जीएस उसमें 50 ही पूछा, मैथ्स उसमें कम पूछी जाएगी। तो वो दोनों ही सिलेबस में आपको अलग से बता दूंगा, लेकिन ये बहुत ही अच्छी तैयारी इसमें कराई जा रही है। फीस इसकी मात्र 499 रखी गई है, 3000 रुपए की फीस, डिस्काउंट 85% दिया जा रहा है, जिसमें लाइव क्लासेस और रिकॉर्डेड दोनों दिए जाएंगे वीओडी के फॉर्म में। नोट्स आपको दिए जाएंगे, टेस्ट सीरीज दिया जाएगा, जितने भी मैक्सिमम टेस्ट पॉसिबल हो सकते हैं, डाउट सेशन और वैलिडिटी इसके टिल एग्जाम तक रहेगी, चाहे जब परीक्षा हो चाहे 4 साल बाद हो तब भी आपकी वैलिडिटी रहेगी। तो ये बहुत ही अच्छा कोर्स है, आप जुड़ना चाहो तो यहाँ से जुड़ सकते हो। Pariksha Plus ऐप डाउनलोड कर लो, वहां पे कोर्सेज में जाओगे तो आपको कोर्स मिल जाएगा। अभी आज इस सेशन के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार सभी का।